सुप्रभात बच्चों, आज लोग, हम लोग फिर से एक बार कबीरदास की साखियाँ फिर से पढ़ते हैं, क्योंकि बहुत सारे बच्चों का एडमिशन बाद में भी हुआ है तो शायद उन्होंने ये ना पढ़ा हो। ठीक है? तो यहाँ पे हम पहला दोहा पढ़ते हैं मान सरोवर सुलभ जल हंसा केली करे ही, मुक्ता फल मुक्ता चुगे अब यही उड़न अनंत ना जही, अब उड़ी अनंत ना जाही। तो यहाँ पे मानसरोवर का अर्थ है मन रूपी सरोवर सुभर का अर्थ है पवित्र अच्छी तरह भरा हुआ, हंसा का अर्थ है हंस और इसका एक अर्थ आत्मा भी है, केली का अर्थ है क्रीड़ा करना और मुक्ता फल का अर्थ है मोती, ठीक है? तो इसका अर्थ देखिए, जब अभी तक जब हम लोग एट तक पढ़ते थे तो साधारण जो व्याख्या होती थी, एक ही व्याख्या एक दोहे की या एक पद की हम लोग कर देते थे, लेकिन अब बड़ी क्लासों में प्रश्न को कई तरह से घुमा के पूछा जाता है, ठीक है? तो प्रसंग तो वही रहेगा जैसे पहले रहता था। प्रस्तुत साखी में संत कबीर ने आत्मा परमात्मा के संबंधों के रहस्य को स्पष्ट किया है, ठीक है? उसके बाद भावार्थ, साधारण भाव भावार्थ मैं आपको समझाती हूँ पहले। उसके बाद कभी कभी शिल्पगत सौंदर्य भी पूछ देते हैं, भावगत सौंदर्य भी पूछ देते हैं। तो भावार्थ तो हम विस्तार से पूरा अर्थ करेंगे। शिल्पगत सौंदर्य में भाषा कौन सी है, अलंकार कौन सा है, शब्द शक्ति कैसी है, इन सब के बारे में बताना रहता है, ठीक है? और भावगत सौंदर्य में इसी भावार्थ को शॉर्ट में करके उसके भावगत सौंदर्य को स्पष्ट किया जाता है। वो कैसे करना है मैं आपको अभी समझ आती हूँ। तो सबसे पहले हम भावार्थ देखते हैं कि मानसरोवर सुलभ जल, यहाँ पे प्रस्तुत साखी में भगवत प्रेम का वर्णन किया गया है। भक्त ईश्वर भक्ति में लीन हो जाते हैं, तब ज्ञान रूपी जीव अर्थात आत्मा मन रूपी सरोवर में विहार करता है और वहां वह मुक्ति रूपी मोतियों को चुगता है, तब उसे और कहीं भटकने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। जीव को जब ईश्वर प्रेम की प्राप्ति हो जाती है तब जीव इधर उधर नहीं भटकता, वह सांसारिक मोह माया के बंधनों से मुक्त हो जाता है। उसकी सांसारिक सुख सुविधाओं में कोई रुचि नहीं रहती, वह सदैव आनंद में मगन रहता है, ठीक है? इस साखी में आत्मा परमात्मा के संबंध का रहस्य समझाया गया है। कबीरदास जी ये कहना चाहते हैं कि आत्मा जो है परमात्मा का ही अंश होता है और वो हमारे शरीर के अंदर ही रहती है, अर्थात परमात्मा का जो अंश आत्मा है वो हमारे ही अंदर रहती है। तो उस परमात्मा को ढूंढने के लिए हमें बाहर जाने की क्या आवश्यकता है? हमें उसे कहीं और ढूंढने जाने की आवश्यकता नहीं, क्योंकि वो तो हमारे मन के अंदर ही है। इस साखी में बाह्य आडंबरों एवं तीर्थ स्थानों आदि का विरोध किया गया है। इनकी भाषा सदुक्कड़ी है। तो ये तो हमारा हो गया भावार्थ। अगर इसी का अगर प्रश्न आ गया कि इस दोहे का शिल्पगत सौंदर्य बताइए, तो हम कैसे बताएंगे? सबसे पहले हम भाषा बताते हैं। तो इसमें बच्चों कबीरदास जी के बारे में आप समझ लीजिए, क्योंकि वो ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं थे, वो ज्ञान की तलाश में इधर उधर घूमते रहते थे।
साधु संगत में तो अनेक भाषाओं के शब्द उनकी भाषा में हैं। जहाँ जहाँ जाते थे, वहाँ के स्थानीय शब्द जो है, देशज शब्द भी उनकी भाषा में है तो उनकी भाषा को सधुक्कड़ी भाषा कहा जाता है। और ये जो, ये छंद है, कौन सा छंद है? दोहा, ठीक है? तो दोहा ये छंद है। इसमें प्रतीकात्मक शैली का सुंदर प्रयोग हुआ है, जैसे हंस, भक्त हृदय का प्रभु साधना में लगे हुए साधक का प्रतीक है, ठीक है? इसी प्रकार इस इस दोहे में जो है वो इन्होंने रूपक अलंकार का सुंदर प्रयोग किया है। मान सरोवर, आपको रूपक अलंकार आपने पहले भी पढ़ा होगा, जहाँ पे अभेद आरोप होता है, दो चीज़ की तुलना की जाती है और उसमें कोई भी अंतर नहीं रखा जाता। जैसे गुरुचर गुरु गोविंद सॉरी, चरण कमल बंदो हरिराई, तो यहाँ पे चरणों को ही कमल बता दिया गया। इसी प्रकार मान सरोवर में इन्होंने रूपक अलंकार का प्रयोग किया है। उसी प्रकार इसमें केली करही में क वर्ण की आवृत्ति बार बार हुई है, इसलिए अनुप्रास अलंकार है। मुक्ता फल मुक्ता में यमक अलंकार है, क्योंकि मुक्ता फल और मुक्ता शब्द एक ही है, इनके अलग अलग अर्थ हैं, ठीक है। मुक्ता फल का अर्थ है मोती और मुक्ता का अर्थ है मुक्त होकर रहना। सुभर में श्लेष अलंकार है, क्योंकि सुभर के दो अर्थ हैं। सुभर का एक अर्थ है शुभ्र पवित्र और दूसरा अर्थ है भरपूर। आप यमक और रूपक के बारे में जानते होंगे, ये यमक अलंकार में एक शब्द जो है दो बार लिखा जाता है, दोनों बार उसके अर्थ अलग होते हैं, तो वो यमक अलंकार होता है। श्लेष में एक शब्द एक ही बार होगा, जैसे सुभर शब्द का प्रयोग एक ही बार हुआ है, लेकिन उसके अर्थ दो दो हैं, एक शुभ्र है और एक भरपूर है, ठीक है। तो इस प्रकार हमने इसका शिल्पगत सौंदर्य देखा। अब इसका हम भावगत सौंदर्य देखते हैं। इस साखी में आत्मा परमात्मा के संबंध का रहस्य समझाया गया है। आत्मा परमात्मा का ही अंश है और वह हमारे मन में ही मौजूद है, उसे ढूँढने के लिए कहीं और जाने की आवश्यकता नहीं है। इस साखी के माध्यम से कवि ने बाह्य आडंबरों और तीर्थ स्थानों पर जाने का विरोध किया है। बच्चों, अब आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा कि कैसे हम भावार्थ करेंगे, कैसे शिल्पगत सौंदर्य करेंगे और कैसे हम भा-, इसका भावगत सौंदर्य करेंगे। प्रश्न कैसे भी घुमा के पूछा जा सकता है, ये मैं इसलिए समझा रही हूँ क्योंकि अभी नाइन्थ में हम प्रैक्टिस करेंगे और टेंथ में भी ये ऐसे ही आता है, ठीक है। तो हम अभी से समझेंगे तभी तो हम टेंथ में कर पाएंगे। अब दूसरा देखिए है, प्रेमी ढूंढत मैं फिरो प्रेमी मिले न कोई, प्रेमी को प्रेमी मिले सब विष अमृत होई। यहाँ पे फिरो का मतलब है घूमना, प्रेमी का अर्थ है प्रेम करने वाला, मतलब परमात्मा से प्रेम करने वाला। विष का अर्थ है, विष का अर्थ एक जहर भी होता है, यहाँ पे विष का अर्थ इन्होंने वासना से लिया है, ठीक है। अब इसका देखिए संदर्भ तो वही होगा, वो सॉरी प्रसंग वही होगा। प्रस्तुत साखी में मन, मनुष्य आत्मा एवं इष्ट परमात्मा के मिलन में से जीवन में होने वाले सकारात्मक प्रभाव को स्पष्ट किया गया है। ठीक है? अब इसका भावार्थ क्या होगा? कभी अपने मन के अंधकार को मिटाने के लिए प्रेमी की खोज में इधर उधर भटकते हैं। ये क्या कर रहे हैं? प्रेमी को ढूंढते हुए इधर उधर भटक रहे हैं। क्यों? क्योंकि वो अपने मन के अंधकार को मिटाना चाहते हैं। आगे कवि कहते हैं, ईश्वर के मिलने ईश्वर मिल जाने पर जीवन सफल हो जाता है। ठीक है? ईश्वर के मिलने से सभी समस्याएँ दूर हो जाती हैं, विपरीत परिस्थितियाँ अनुकूल हो जाती हैं, मन का मैल धुल जाता है। ठीक है? मन पवित्र और निर्मल हो जाता है, ज्ञान प्राप्त करने पर ही सभी मनोविकार दूर हो जाते हैं। भक्त ईश्वर की भक्ति में लीन हो जाते हैं तथा एकाकार हो, हो जाते हैं। ठीक है? तो ये ईश्वर से प्रेम करने वाले लोगों को ही ढूंढ रहे हैं मतलब अपने प्रेमी ईश्वर को वो खोज रहे हैं क्योंकि जो ईश्वर से जब एकाकार हो जाएँगे तो उनके सारे संशय दूर हो जाएँगे और उनका जीवन सफल हो जाएगा। ठीक है? तो यहाँ पे इस प्रकार के प्रेम का ईश्वर के प्रेम का वर्णन किया गया है। फिर से देख लीजिए प्रेमी ढूंढत मैं फिर प्रेमी मिले ना कोई प्रेमी को प्रेमी मिले सब भी समरत हो यहाँ आत्मा से परमात्मा के, के मिलन की बात हो रही है। प्रेमी मतलब जिससे वो प्रेम करते हैं ईश्वर और प्रेमी मतलब वो मनुष्य जो कि ईश्वर से प्रेम करते हैं। जब ये दोनों आपस में मिलते हैं अर्थात आत्मा और परमात्मा जब आपस में मिल जाती हैं तो जीवन सफल हो जाता है। ईश्वर के मिलने से सभी समस्याएँ दूर हो जाती हैं। विपरीत परिस्थितियाँ अनुकूल हो जाती हैं। मन का मैल धुल जाता है। मन पवित्र और निर्मल हो जाता है। ठीक है? तो इस प्रकार इनका भावार्थ है। शिल्प का सौंदर्य होगा तो क्या होगा? प्रतीकात्मक शैली। जैसे विष विष क्या है? यहाँ पे विष का अर्थ वैसे तो जहर है, लेकिन इन्हें इसको प्रतीक किसका बनाया? मनुष्य की बुराइयाँ का, दुर्भावनाओं का और पापों का प्रतीक बनाया है। अमृत किसका प्रतीक है? मुक्ति का, आनंद का और पुण्य का। ठीक है? प्रेमी शब्द की आवृत्ति के कथन में प्रवाह आ गया है। तो यहाँ पे शिल्प सौंदर्य इतना ही है। आगे है भावगत सौंदर्य। इसमें भगवत प्रेम की चर्चा की गई है। इसमें भक्तों की सत्संगति की महिमा बताई गई है। सत्संगति का प्रभाव बहुत मनोहारी बन पड़ा है। ठीक है? क्योंकि जब अच्छे लोगों से संगति होती है तो हम भी अच्छे कार्य करते हैं। अगर बुरे लोगों से संगति होती है तो हम भी उधर ही चल पड़ते हैं। अब तीसरा देखिए, हस्ती चढ़िए ज्ञान की सहज दुलीचा डार, स्वान रूप संसार है भूकन दे झक मारी। यहाँ पे हस्ती का अर्थ है हाथी, सहज का अर्थ है स्वाभाविक, दुलीचा का अर्थ है कालीन, स्वान का अर्थ है आप जानते हैं स्वान का अर्थ कुत्ता होता है, झक मारना, वक्त बर्बाद करना। प्र, प्रसंग फिर वही होगा प्रस्तुत साखी में ज्ञान के महत्व को दर्शाते हुए कबीरदास ने ईश्वर के प्राप्ति में ज्ञान को प्रमुख आधार माना है। अब इसका भावार्थ करना है। भावार्थ में क्या है? प्रस्तुत साखी में ज्ञान के महत्व को दर्शाया गया है। सभी को ज्ञान रूपी हाथी की सवारी करनी चाहिए। इस ज्ञान रूपी हाथी पर सहज साधना रूपी गलीचा बिछाना चाहिए। ज्ञान प्राप्ति हो जाने पर जीवन धन्य हो जाता है, जीवन वैभवपूर्ण हो जाता है, फिर जीवन में किसी प्रकार का अभाव नहीं रहता है। मनुष्य का इस जीवन में इधर उधर भटकना रुक जाता है। कवि ने इस अज्ञानी संसार की तुलना कुत्ते से की है। जिस प्रकार हाथी को देखकर कुत्ता भोगता है, लेकिन हाथी अपनी चाल में चलता रहता है, ठीक उसी प्रकार संसार में ज्ञानी को देखकर अज्ञानी चिढ़ाते हैं। वे बेकार में अपना समय नष्ट कर देते हैं और कुत्ते की तरह निरर्थक जीवन व्यक्त कर देते हैं। मुख्य भाव यह है कि अज्ञानी व्यक्ति व्यर्थ में अपना समय बर्बाद करता है। ज्ञान के बिना जीवन निरर्थक और सारहीन माना गया है। ज्ञान ईश्वर प्राप्ति का प्रमुख आधार है। कवि ने ज्ञान की सहज साधना का वर्णन किया है, ठीक है, और इसमें आडंबर और दिखावा नहीं होना चाहिए, ये बताया गया है, ठीक है। अब इसका अगर हम शिल्पगत सौंदर्य करेंगे तो क्या करेंगे? रूपक अलंकार है, ज्ञान रूपी हाथी और सहज रूपी दुलीचा, ठीक है। इन्होंने हस्ती चढ़े ज्ञान की, ज्ञान रूपी हाथी का वो दिया है, उपमा दी है, तो यहाँ पे रूपक अलंकार है। स्वान रूपी संसार, यहाँ पे उपमा अलंकार है। भूकंप दे झकमार, यह प्रभावशाली बिंब है। उन्होंने जो मनुष्य विद्वानों पे, अच्छे लोगों पे, ज्ञानी लोगों पे व्यर्थ आलोचना जो करते हैं, उनको उन्होंने एक कुत्ते कुत्ते का बिंब जो है प्रस्तुत किया है। चित्रात्मक शैली है, ठीक है। अगर भावगत संदर्भ पूछा जाएगा तो क्या करना है? कवि ने ज्ञान की सहज साधना का वर्णन किया है तथा ढोंग तथा आडंबर का विरोध किया है। अज्ञानी व्यक्ति पर गहरी चोट की गई है तथा साधकों का मनोबल बढ़ाया गया है। तो आज के लिए इतना है, इसके आगे का हम कल पढ़ेंगे, ठीक है। तो बच्चों ढंग से ध्यान से पढ़िए। इसके आगे अगर क्लास होगा तो गूगल मीट पे भी क्लास होगी, लेकिन पहले मुझे बता देना कि आप सबके पास अपना फ़ोन है और आप वो गूगल क्लास अटेंड कर सकते हैं या नहीं, ठीक है।